सोनिक एंटरप्राइजेस से आप हर तरह का आउडियो वीडियो कैसेट हासिल कर सकते हैं। उलमा दीन की तकरीर और दीगर मालुमाती इसलामिक आउडियो वीडियो कैसेट्स। वन्यूद बिल्लाहि मिन शुरूर अन्फुसिना विन सेयात आमालिना मन याथिह ल्दानु वलाम गिल्लाहि वमन युद्लिलु वलाम आदियलाहि वन्यूद अन्यूद विल्लाहि वह्दबू ला शरीक लह वला नदीर लहु वलामिसाल लहु वलामिखल लहु वलाम यीन लहु वलाम वजीर लहु वलामुशिर लहु वनषद अन्न सज्ड़ना वसनदना वनभीयना वनभीयना वशफियना वादियना वमुर्षिदना वम्मद अब्द वर्सूल हु अर्सल हु बिल्हकि बशीर वनदीर अ खल्लाव तराला आलिह बालिह वालिह वाश्हाबि वाजबादिह वजुर्यादिह वबारक वसल्म वसल्म तस्रीमां कसीमां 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 अमा बाद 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 बिल्लाव स्विय अलीम मिन श्शीतान र्रजीम बिस्म ल्ल्ह र्रह्माई अर्जीम उन्मत्य अन्मत्य अन्मत्य अल्यकुम् वाव्व बादिय उव्व बाह्दिकुम् उज्याय का रहबूहुम् वामिलु बिमा उन्जल्तुम् सद्दिकं लिमामादुम् वला तकुनु उव्वल काफिर बिहुदुम् वला तस्तरुव बायाती फमनां गलीला समनां कालील हुम वए्याय वess्ततुनु फब भसे सुरा मैं किर झालौर की रचिन लिड़ कि अथे हुआ हैं उर्मु माथत जलासिंल कुotब पार कुम उर्श Smart यांब्ल्ही रभ्लामीन अल्हों हम अल्हों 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 परल्हों आला मुहम्मदी त्रिज्जिए एल्हों कि मैं आला इब्राहिम आला आलि इब राहीम इनके हमीद मजीद अल्हुम्लान बारिक आला मुहम्मद थि कमादार स्लाव इबुराहीम ठाला आलि भराहीम इनके हमीद मजीद खेर और बरकत के साथ गुदर गया परवर्दिगार आलम ने हस्ब हैसियत और हस्ब नियत में ठीकी तोफिग अता फरमाई जैसा किसी के मुकदर में था परवर्दिगार आलम ने वैसे उसे अता फरमाया और हस्ब नियत में इसलिए कहा कि आदमी की नियत के बगए कुछ भी नहीं मिलता ना दीन मिलता है ना दुनिया मिलती है यही वज़ा है हमारा दुनिया के बारे में ये यकीन है कि अगर महनत करेंगे कुछ मिलेगा दौर धूब करेंगे कुछ मिलेगा हाथ पौँ मारेंगे तो कुछ मिलेगा यूल कुछ नहीं मिलेगा मुसल्मानों दीन के बारे में भी कम से कम यूल ख्याल कर लो कि अगर हाथ पौँ मारेंगे तो कुछ मिलेगा दौर धूब होगी तो कुछ मिलेगा कोशिश करेंगे तो कुछ मिलेगा खामखा कुछ नहीं मिलेगा अगर रुपाया, पैसा, धन, दौलत बगएर कोशिश और मेहनत के दस्तियाद नहीं होता तो जन्नक कैसे मिल जाएगी रजा इलाजी कैसे हासिल हो जाएगी वो तो बहुत बड़ी दौलत है और ये दुनिया जिसके पीछे हम हाथ दोकर पड़े हुए है सहाब एकराम ने, अंबिया एकराम ने, ऑलिया अजाम ने इस पर ठूका भी नहीं वो इसकी परवाई यह नहीं करते थे उनके अंदर एक यकीन था कि रबुल आलमीन का वाइदा है कि खिलाना मेरा काम है मेरे दर्वाजे पर सर जुकाना तेरा काम वो काते थे हम खाने के पीछे क्यों पड़े है जो खिलाना उसके जिम्मे है वल्लदी हुआ युक्यमनी वयत्तीहीन वाइदा मरिस्तुपहुआ यश्पीहीन परमया खिलाने वाला मैं पिलाने वाला मैं बिमार हो जाओ शिपा देने वाला मैं वो मेरे बंदो रोजी का मामला करोबार का मामला दंदो का मामला ये तमाम का तमाम मेरे कब्ज गुद्रत में है मैंने किसी को साजी नहीं बना रखा जिसको चाहू लखा पती बना दू जिसको चाहू करोड़ा पती बना दू जिसको चाहू तो जान का मालिक बना दू जिसको चाहू दीन और दुनिया दोनों अता कर दू जिसको चाहू दुनिया के अंदर इस टुकलों का महताज बना दू अपने जमाने का बाद्चाओ लेकिन तखते शेंशायत छीन कर इतना मजबूर कर दो कि दो गुम जुनिया के सावने जिल्लत के टुकड़े मांके मर जाए परमाया काम अल्लामी आता है लम यह तासिद वहां से क्छिलाओंगा जहां का तुझे कभी गुमान भी ना होगा मेरी तरफ जुक जाओगे मेरे इभादत गुजार बन जाओगे मेरी तहीड की परस्थार बन जाओगे मेरे नाम के साथ शिरत की लानक नहीं लगाओगे मुझे सारे जान का माली को खालिक मानोगे उलाद का मालिक मैं, माल का मालिक मैं, तेरी जान का मालिक मैं, तेरे तारखाने का मालिक मैं, तेरे पीवी बच्चों का मालिक मैं, तेरे अधीज अक्रबा का मालिक मैं, वाल्ला हुआला कुल श्युक्त कभी ही वो सारे जान पे और कम्जे खुद्रफ मेरा है वो आज मेरे बंदें मान जा तेरा मालिक भी मैожет फरमाया किलाना मेरी जिम्मेदारी है वो पिस्समाए रिजकुक्ति मातु आदूर फरमाया जब तु मीरे मेरे बंग जाता है लाकलू मिन फवुकिहम वमिन तहती अरजलिहम उपर से भी रिजग बरसाता हूँ जमीन से भी रिजग उगाता हूँ तुझे किसी तरफ कि परकतरा भी परेशानी नहीं होने देता सारा दान मैंने तेरे लिए बला सकेतिया सर्थबग है तेरी गिज़ा के वास्ते चांद सूरद और ठितारे हैं जिया के वास्ते सब जवा तेरे लिए और तुझे के वास्ते फर्माया इस बात के गम में तुपड़ा ही न कर मैं भी शामिल हूँ आप ही लोगों में रात को नींद नहीं आती किस तरह पले गदार बच्चा किस तरह परोड़ चलेगा एकाश हमारी नींद उड़े से यूड़े ए मेरे मालिद अगर कबर में तेरा सहरा ना मिलत में कहा जाओंगा मदाने हशर की बरबादी में अगर तेरी रहमत के साय ना मिला तो मैं कहा जाओंगा तो नसराच से गुजरते वक्त अगर तेरी करीमी मुझ पर ना हुई तो मैं कहा जाओंगा उस पर हमारा यकीन नहीं इसलिए प्रेशानी नहीं इसलिए गम नहीं इसलिए खुद्न औ मलाल नहीं अगराते सहाबे एकराम निस्वान लौई ताला लिम अज्वाईन की जमाद इन तमाम चीज़ों को समझ चुकी थी नभी की तालिमात का सही असर उन पे हुआ उन्हों ने जाहरी बात्मी अखलाकी श्यासी मादी तोर पर हुदूर की तालिमात को खुदूल किया उन्हों ने यू कह कर जान नहीं छुडाई थी यह साम नज़द और है ठ्याफ़त और है जब आदमी अंदर से बेमान हो जाए ना फिर हजारों रस्ते निकालता है हजार हार रस्ते बना कर अपने आप को चलाना चाता है पर अल्लाप आप चलने नहीं देता जैसा कि हमें आद़त बड़ी हुई है हर मामले में चूट बोलने की सियिदना इशा लिह सलाएछ जबसे लाइब से Olaf लाइब है एक खाद्म साथ रहता था इशा लिह सलाएछ लाइब सेंगा से विक लाइब सकारा था प्रॉट जबसे लाइब गते हो बाले क्हीं उनकों प्रफ बampf बाप लॉट ले रास्ते लोगती है उसे भी प्यास लगती है और जिसे भूख प्यास लगती है वहाजत रवार नहीं हो सकता तीन रोटियां बनवा कर यिसा लिस्वादिस्सलाम ने खादिम के हवाले कर दी सफरता होता रहा चलते रहे जंगल का रास्ता है सुप केसे खादिम ने एक रोटिञ निकाल कर खा ली किसी दरफ्ट के नीछे जाकर छों में इसादिस्सलाम बैठे फर्माया रोटि ले आज़र निकाल के देखी तो दो निकली इसादिस्सलाम फरमाने लगे गिरती तो टीनों गिर जाती ये तीसरी रोज़ती कहां गई काने लगा आपकी खसम है मैंने तो नहीं खाई ज्यमसे हमारे यहां कासम की कोई कीमत नहीं यहीं बिला वज़ा किसम खाते रहते हम लोगे शाथ साथ में खसम है और उलमा ने लिखा है कि जादा गसमे खाना भी जूट होने की अलामत है जो हर आन कसमे काता है उसको खुदा की कसम स्य क्या आर हर क्या गhiरत है तो इशा अलेस उला, को असल attempting समझ गए कि इसने जूट बोला है और जूट बोलने वाला अगर मेरी साथ रहा तो कई खुदा का मुद्पर इताब ना आ जाए नभी डरता है इस बास्ते कि मेरे साथ जूट बोलने वाला न रहे कई इसकी वज़ा से लाकी नराज़ की ना आ जाए कभी हमने भी सोचा कि ये सुशैटी ये मजलिस ये माश्रा ये महौल जो हर वकद जूट के तरफ गामजन है हम इससे बचली की कोशिश करें कभी नहीं कैसे क्या करें आखिर जमाने की रफटार है जमाने की हालाते साथ साथ चलना पड़ें अगर च्यामत में लाफ़ाक नो ये फरमाद लिए कभी जमाने की रफटार है सब को जहान्म में जाना पड़ेगा फिर फिर क्या होगा तो अल्ला के पेखंबर ने मौज़ज़ा दिखाया इशा अले सलाथ असलाम का एक मौज़ज़ा ये भी था कि मिट्टी की धेरी बनाई और सरमाते हैं थे अल्ला के हुकम से सोना बन जा बस वो सोना बन जाया करता था जो उसे ये वाकिया तफसीर में मैंने सोना कई मरतबा मेरा दिल करता है अगर कोई वजीफा बता जाते सोना बनाने का तो मैं भी पढ़ लिया करता और तुम सारे मेरे पांट बाते आकर कि सोना बनाने का वजीफा हमें भी बता दे सलात अलाजात पूछने कोई नहीं आता सलात अलतस्वी पूछने कोई नहीं आता खुदा को मनाने वाली नमाज पूछने वाला कोई नहीं आता खुदा के नाम पर सही खेरात करने का मसला पूछने कोई नहीं आता जगात देने का सही मसला पूछने कोई नहीं आता अगर मैं सोना बनाना सीख जाता तो साथ पाकिस्तान और बल्के दूसरे मुलकों के लोग भी अलहम्दलिल्ल्ह यहां मेरे कदम और पौँ पकड़ते और अल्या कि कुरान के मकाबले में कुरान कं सोने पे लाणत है एक आयत के मकाबले क्यों सोनने के मालिक तो मैंने कई बदलते देखे कुरान वाला कभी न बदला सोनने चांडी के मालिक तो मैंने कई बदलते देखे और यह बदले के तू बराए बंदगी है याद रखे तू बड़ा बंदगी है याद रखे बहरे सर अफगंदगी है याद रखे तू बड़ा बंदगी है याद रखे बहरे सर अफगंदगी है याद रखे चंद रोजा जिंदगी है याद रखे वरना फिर शर्मिंदगी है याद रखे याद कर ले इस बात को या इन दिनों में कुछ बना ले वरना हमेशा हमेशा के लिए स्विन्दा रहेगा तो ईशा अलिए अलिए भू असलाम ने मिट्टी की तीन धेरियां बनाई उस खादिम के सामने और फर्माया के सोना बन जा वो सीनों धेरियां मिट्टी की तो ना बन गई अल्ला की नभी का मौजज़ा है शुकर रखुमें ऐसा कोई दुर्वेश शकीर आज तक मिला ही नहीं वरना उसको अलल ऐलान खुदा मानते अलल ऐलान खुदा मानते ये प्रगंबर का मौज़ज़ा है जो मिट्टी की चिड़िया कुरान मजीद का तरजमा कर रहा हूँ मिट्टी की चिड़िया बनाई और उसमें फूक मारी कुम बेख निल्ला सान फुक फीह बया कुन तईरं बेख निल्ला मिट्टी की चिड़िया बनाई फूक मारी फररर करके वो चिरिया उड़ दे अगर आज कोई ऐसा यूं करता ना मैं कहता हूँ एक भी खुदा का नाम ले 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 वाला सहथ नाम लिता तो देखो परिंग नहीं बढ़ा रहा है एसा लिस्लाथ उस्लाथ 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 उ ये सोने की डेरी उसकी है जिसने पीर ठीर त्रिर नोड़ती खाई तक जया लगा आल्ला की कसम ऐ काई आल्ला की फिर्जम्ब की आंखों में आँच हुआ फरमाया इदर भी कसम है और दुनिया की तलबगार क्या करेगा इस तोने को लेकर इसी को काता कि सोने चांदी की चमक बस देखने की बात है सोने चांदी की चमक बस देखने की बात है चार दिन की चांदनी और फिर अंधेरी राहत है उसने का चलो पैगंबर की खिदमत से तो गया परगंबर की खिद्मत से तो गया, साथ रहने से तो गया, पर मिट्टी की गष्डी तो बन जाए, होने की गष्डी तो बन जाए तो सिज्दिना अल्ला के नभी दौनत को हाथ में लगाया करते अल्ला हुआ अक्बर इमाम अन्बिया मादो बे किबरिया अथर्ष मुहम्ध मुस्तिफा 1000 अल्ला अथाल आलिसस्वाद इसलम को जो आल्याओ अन्वागे मतहरात मेंसे किसी ने देखा घरवायलियों मेशे किसी ने देखा सारी रायज कर्वदी बदल बदल के गुजर दी सारी रायज प्रेशनी में गुजर दी अज़ाज मुतहराप मेंसे अम्लमुमिनाप मेंसे हमारी माँ मेंसे किसी ने पोचा या रसुल्ला आज नींद क्यों नी आई आज की रात सारी गुजर गई नींद क्यों नी आई वर मैं रास्ते में एक खुजूर पड़ी थी मैंने इस नीच से उठाकर खा ली कि ये जाय हो जाएगी किसी के पैर के नीच से आकर खाने की चीज़ है अब मुझे शुबह यू पड़ता है वो कभी किसी और का हक ना हो शहमशाह काईलाथ है इमाम अन्बिया है एक खुझूर के लिए साई रात बेश्यान है हम रब्य दबा जाते हैं एक मिनट के लिए कभी परेशान दा हो हम हजारों खा जाते हैं लाखों मार जाते हैं तुमी तो उर्शी नभी का उम्मती है मदनी करीम शुल्लाथ टाला ले सल्म ने फर्माया एक दाना जब आदमी के हलके नीटे हराम का जाता है और लामिया की तरफ से उसकी तरफ अधादान अथारल फूर हो जाता है तो इस आल इस लात लात अशलाम ने जब उस ने खादम ने का ना इसा अलिए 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 अल सोने की मज़े हो गए चलो नभी की खिद्मत तो महरूम हो गया लगर सोने की तो पांड मिल गई ना उसे ने गष्णी बनाई सोने की और लेके चला सामने से तीन डाको आपते हुए मिल गए उन्ने का क्या है अगर मैं नहीं बताओंगा ती फकर के देख लेंगे ये तीन है मैं एक हूँ कहने लगा सोनना है वो लगे जरा आंके बदल ले कहला का भी माले बारने की कोई दरूरत नहीं बहुत बड़ा सोनना है तीन माफ तीन को जाएंगे दो हाए थी तीन हिस्चे कर लेंगे तीनों कोई मारने की गतल करने की जरूरत नहीं आज कल का जमाना तो थाई नहीं जो मरने के बहुत तलाशी लेंगे विछले साल साहईवाल में एक आदमी को गतल किया जब तलाशी ली तो दस पैसा निकला अभी तुम सोच रहे होगे कि वो कितना बड़ा बैमान आगमी होगा जिन नभी का साथ छोड़ गया इसा ले सिलाम का साथ छोड़ने की वज़ा से छोड़ दिया क्या ये बैमान उसी जमाने में थे आधकल ऐसे बैमान नहीं ये रमजान मुबारक के दो जमों में जो एक एक सेकल गई है ये मुसलमान ले गया ये इनसान का अव्तुखम ले गया ये रसूलल्ला का उमत ही ले गया कोई रमजान का महीना हो अलविदाई जमाए और सेकल चुराकर अपने हाथ को काम्याद समझता मेरा इमान है उलाई ऐसा नहीं करता शुख और इसाई नहीं करता जो आज मुसलमान करता और फिर मुसलमान के मुसलमान हो किसने तुमें ये पट्टी पड़ाई है कि तुम सुवर खाजाओ फिर भी मुसलमान हो कुट्ता खाजाओ फिर भी मुसलमान हो हरام खा जाओ फिर भी मुसल्मान हो रमजान में चोरी करो दिना करो, शराब पियो, बद्दकारी करो फिर भी मुसल्मान हो ये कौन से मुल्ला ने तुझे राह लगाया है इसलिए तो इन मौल्मों से लोग खुश है तो क्याते अब जी, कबूतरों के लिए पैसे दो मैं दाना जाके डालोगा बैतुल्ला को सारी उमर शराब पियो, जुआ खिलो, हराम खोरी करो बस कबूतर दाना खाके बैतुल्ला के कंगूरे ते दे के आख देगा मैं हुड़ो जागाना खाना खाना जड़े लेता ही तू उन्हें बस के नहीं मैं तेरे कादे तू लाहदा ले तू खुद ठाका इसलिए बड़े बड़े ठाक जो चारों करो फिर तो नहीं की कागू आता है दो आदमियों के मतलब कातूरा गया यव्दा बड़े वाले का और यहां तुरे बाद को जन्नत में दाखिल करारे वाला मुला ज़या दो आदमियों का ठेका रह गया अरे ठेके खत्मों जिमाद नहीं है जिमाद में खोपरी में जिमाद नहीं है कोई पता नहीं कोई पता नहीं कि वो तुझे जाब होसला देता है वो करे लगा भी मादे दाड़ने की कोई जरूरत नहीं तो नहीं बहुत है दो तुम हो एक मैं हूँ हिस्चे कर लेंगे तीन उनना बहुत चलो ठीक है तो एक को करने लगा जाओ तो रोटी पकवा के ला चर से दो मां किसी द्रख के चाओ में बैठ गये सो गए दुनिया थारी पुर्मकर है दुनिया दुनिया ईलाम फितने का नाम दुनिया है वो जो शेर में रोटी पकवा रहा है ला वो सोचने लगा अराम से सोई पड़े हैं चाओं में मैं दूम में फिर रहा हूँ परिशान हो रहा हूँ अपनी तो रोटी खालू यहाँ उनकी रोटियों में जहर मिला के ले जाओ खाते ही सो जाएंगे सारा के अनला मेरा सारी गैलत मेरी तमाम का तमाम मेरे हो जाएगा दिमाग ने अजाज़त देगी ठी करो ऐसा अपनी रोटी वहाँ खा ली उनकी रोटियों में जहर मिला के लाया और ये दोनों आपस में कहने लगे जंगल में पड़े हम वो शेर में फलूदा खा रहा होगा खुदा जाने क्या अच्छा उड़ा रहा होगा मज़े बड़ा चुचो रहा है देर लगा दिये देख लो खाने पीने मस्दूट है वई एक कर लगा मैं बिताओं तरकी उसने का क्या है क्या है आवे ला अबेत अबेतर के मार तलवार करतन दूर जाके पड़ेगी आप डोनों आप दूद हो जाएंगे नीस पाड़िस इन्हों ने तलवार प्याहर कर ली वो जहर मिला के लाया इसी का नाम तो दुनिया है फरमा दुनिया थोड़े दिनों का सादा लाया गुरनका तकल्ब लदीन का वरार फिल बिलावाद मतावं कलील दुनिया का धोका तुझी धोके में ना जाल दे दुनिया की से वो सीनत तुझे लपेट के ना रख दे तुझे इस आखरत तुर दुनिया में खसरत दुनिया वल आखरत दालिका हुआल खुसरानिल मुबीन खसारे में लाल देगी तुझे अब वो तो जनाब रोटियों में जहर मिला के लाया और जब आया ना वारा दिन खर्ट कर दिया शहर में तफरी होती रही जनाब की हैं हम यहां परें तरह दाब के ना करें तो कि जाला करते हुए मोड़ी तलवार करतन वो जाते पड़ी तो क्या लगए लगए बाई कषगी रांद आपने दो लो निस वानिस होंगे खाना खाओ रोटी जो खाई लगए थोड़ा सा आराम कर लो तबियत भी गड़ रही है उस दमाने में सेमन अब तो थी नहीं जो पौर उन्पी लेते उल्द लगए थोड़ी से तबियत भी गड़ गड़ी क्या वाप है थोड़े से सो जाओ उस खाके जो सोए फिर कौन उचता पूर उठने वाला कॉन था चन्द दिनों के बाद ईचा रिस्माक वोशलाम का वहां ते गुजर हुआ तीन लाशें पड़ी देखी उस होने की घष्णी रखी देखी पहचान ली अए दुनिया तुने किसी से वापा ना की एए दुनिया तुने किसी से वफा ना की तु किसी की ना बनी तुने दुनिया को मरवाया और तु फिर भाग कर किसी और की बन गई उसको मरवाया फिर किसी और की बन गई उसको तबाग कर आया फिर किसी और की बन गई तेरे शोहरों का कुल ठिकान आई इसलिए गुरान करीम ने इस बात की तरफ हमें मतवज्जे किया जो ठरे खलब जिन्दगी से बादा तबियत बदलो, मिज़ाज बदलो हालात को फलता दो ताके जिस वक्त तेरी मौत आए तो फुष्ट तेरे बल्ले हो ना अगर तुम्हारा पैसे के बारे में ये ख्याल है कि सफर में पैसा काम आता है हारा जहान कहता है सफर में पैसा काम आता है मैं चाहता हूँ कबर में गुरान काम आता है अगर तुम्हारा ये ख्याल है कि रिष्ट नातर शादी ब्यान में पैसा काम आता है मैं चाहता हूँ ख्यामत में एमान काम आता है तुम इस पर अजहान कब करोगे आखिए अज़त मौला अइमाद लिसाब लाहौरी सबकद रहमत ल्ला आले ये चीज़े अल्ला वाले के जूतिया सीधी किये बगार नहीं मिलती कि दुनिया क्यातीज और दीन क्यातीज है ये सहचान नहीं मिलती होती जवता किसी अल्ला वाले के जूतियों में आदुमें वक्त ना लगा है बड़ा मश्किन हो जाता है आद्मी का तमीज करना हज़त लहौरी रहमत ल्ला आले फर्माया करते थे कि जब मैं लहौर में कुरान मजीद का दर्स दिया करता था तो एक मज़ूब किशम का आदमी के जंगर से आता था और सुबह का दर्स कुरान का सुन कर इतना तेजी से भागता जैसे इसके पीछे आग भाग रही हो माज़त लहौरी फरमाते हैं मैंने एक दिन उसे पूछा कि आप इतने जल्दी क्यों भागते हैं तो यूँ फरमाया कि लहौरी तेरा दर्स कुरान का सुनने ते इसलिए आता हों कि फरिष्टे तेरे दर्स में आते हैं तेरा दर्स सुनने तो इसलिए आता हूँ तो फरिश्टे तेरे दर्स में आते हैं और भादता इसलिए हूँ जैसे ही तो कुरान बन करता है लहौर शेर के उपर अजाब के बादल क्या जाते है हद्रत लहौरी रह्मतुल्ला आली की जगे पर एक साल मुफ्टी मेमूस साब रही महुल्ला ने कुरान करीम का दर्स पढ़ाया तर्जमा पर जाती कि जैसी मजमे में बरुमाला तारी मस्जिद खुश्बू से मुष्टर हो गई मुफ्टी साब फर्माते थे कि हमारी समझ में नी आता था कि ये खस इतर की खुश्बू है हिना की है घुलाब की है चमेली की है जरबार की है जाफराम का इतर है कुस्तूरी है अंबर है क्या चीज़ है खुश्बू निराली है और जो तालिब इलम पढ़ रहे थे उस जमाने में आखरी दिन सा खतम कुरानि मुझीद था उन तालिब इलम ने मुझे बताया तो इतनी तेज खुश्बू दिमाग परवर रुह परवर करी नी सूंगी तो मुझी साफ फर्माते थे कि मैंने मौला उमेदुल अन्वर से पूछा क्या थरफ रुमाल तो हमने इस किसम के बहुत देखे रुमाल तो इस किसम के हमने बहुत देखे नगर ये खुश्बू आपने कहां से लगाई है इसमें रुमाल तो आम दुनिया लिए फिरती है नगर ये खुश्बू आपने कहां से लगाई इसमें इतनी बहतरीन खुश्बू है रुफर्वर खुश्बू है मनभाती खुश्बू है और सारी मस्जिद अंदर से बार से बरांदा जितना बार मजमा है सारे का सारा मुट्र है ये खुश्बू का उसे लगाई तो माला अबदू अन्वर ने रो दिया और फर्माने लगे कि अबा जान को जब मैंने जब आखरी वक्त में तख्ते पर खुश्बू दिया था इस रुमाल से मैंने हदर्त लहौरी की दारी का पानी खुश्क किया था सटरा साल गुश्बू गज़र गए उस दिन से लेकर आज की सिर्माल से योई खुश्बू आती है सटरा साल के बाद भी कपड़े से योई खुश्बू आती है कई लोग हमें कह देते हैं का री आनीश तो बली ओ को नी मानता है लो देखो मैं तो बली ओ की दारी के अंदर से अतनी खुश्बू मानता हूँ कि जो दुनिया में नहीं मिलते पर बली हो ना नंगा तो ना हो ना वली हो अलाव आलाव ओ सरकार मदीना का घुलाम हो قرآن का खिदमत बुदार हो सारी उम्हाद के आद قرآن हाथ में लेकर और قرآن करीम के अमल करते हुए बुदारते लहौरी इतना बड़ा वली था मलक अमीर महम्मद खान गवर्नर पंजाब हज़त लहौरी की खिदमत में आया समझदार आदमी था के पिछले लोग फिर भी All jullie वालों की ख़दर किया करते थे अब जैसा गफला तो कभी भी नहीं मचा हज़त लहौरी से अरस किया नवाब गवर्नर पंजाब ने मेरी बच्शी का निकाह आपने पढ़ाना है मेरी बच्शी का निकाह आपने पढ़ाना है तो फर्माया कुछ शर्टे हैं मेरी मेरे जैसा होता तो उसी वक्षा जी सुभान अल्ला गुवर्नर साथ की बच्ची का निका मैं तो लाओ हारे पाकिस्तान में चर्चा होगा अख़बार में खोटू आएगा हजारे निका लोग मुझे और पर वांगेंगे आम अधिनी का सरिया बलेगा सुभान अल्ला लग जाता पीछे मेरे जैसा मुल्ला होता तो गुवर्नर साथ का पुझ्छल पकड़के पुझ्छल पकड़के पीछे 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 लग जाता वगर वो लहोरी था दुनिया पे ठूकता ना था का गुवर्नर साथ तीन चार सरते है मेरी पहली सरत तो ये है कि तुमारा वो जो आईली कावानीन का फारम है मैं उसमे जश्खत निकलूगा और दूसरी सरत ये है कि एक टेड़ी नहीं लूगा और तीसरी सरत ये है कि उसमे में और अक ना हो और चौतिस सरत ये है कि दश मिनट से ज़्यादा नहीं ठैरूगा जिसके दिल में कदर होती है वो सारी सरते मानना करता है कहल लगा बिलकुल ठीक है जश सरते और बताओ सारी माननूंगा लेकिन निकाह आप से पुढ़वाना है निकाह आप से पुढ़वाना है आजकल निकाहों कभी क्या मामला है मैं बेरी वाली में खतीब था उस माले में एक शादी हुई तो निकाह के लिए मुझे बुलाया बरात आई थी लहोर से फारे ये पतलुल्ला वाले फेक खची खीचे खचाए जैसे गोड़े का साथ नहीं खीचा रहता तांगे वाले गोड़े का पिल्कुल कसा हुआ साथ अब खड़े सारे मुझे बीच में खड़ा कर लिए नो कहां जी पढ़ो निकाह मैं खड़े खड़े कि हाँ और क्या यारो ऐसा निकाह सिक्खा ही नहीं जो खड़े-खड़े पढ़ा त। मैं खड़े याद रखो अगर मैंने खड़े-खड़े निकाह पढ़ा दिया ना ये दुलार दुलाम फारी उमर भागते ही थी रेंगे ठैरने के नहीं मैंने का तो बनाओ बैamed के तंगी थी इसलिए खड़े होने का का इंतізाम करती है य., ख्ाला भी खड़े होके खाया है, निकाह भी खड़े हो जाए मैंने का मैं तो ड़ता हूं, तुम सारे ये काम खड़े खड़े ना कर चुरू कर देना फिर तो काम चलेगाई कोई ये तुमार दी तुमारा आकिर बड़ी मुश्किल से मेरे बैटने की जगे बढ़ाई खर लगर की दुना तो खड़ा रहा निकाह तो इसी का है न ये निकाह एवाभ बढ़ादूगा ख़ड़ा बढ़ादूगा पर अब बड़ी मुश्किल से यूं पैर प्हेला कर जैसे पुट्ता नी बाचता उसने यूँ पैर प्हेला है पिछे से पड़ा करके पतलून फट गई इसमिले मारे राजी होते हैं इस लिवास पर माले खुश होते हैं वागूदी हैं नलाले तरीके, नलाले तौर इंग्रेज बे इमान की नकल करके खुश होते हैं देखोगा ना अपने इन लोगो देखो यहां जेबे लगती है यहां जेबे लगती है और यह कई यहां पीछे जेब लगाए फिर से फ्लेट फार्मों पे किले पे कभी कभी जाओगे ना सर्दी की मौसम में यह पीछे से नकल कर खके देखो गया आप यहां चल गोजे चाब हैं यहों निकाल नकाल कई पीछे से देखने वाले को नफरत आती है कि जेब कहाए लगाई है यहां कोई खाच दरबार है लोग भी यहीws निकाल के नेते पिछले दिनों में पशावर जाने लगा तो वो टिकट ओके कहते हैं, टिकट ओके कराते हैं न, तो चानस के लिए एक बाबुजी खड़े थे, उसने का अचा जी पैसे निकाल लो आपको टिकल लो, मैं बिलकुल मिला वा ख़ड़ा था न, वो यू जुका, मना आगा शायद तो गवर्नर पंजाब ने, लल्ला उसकी मख्रब फर्माए, हम सब गुनागार हैं बाराल, जब तक मलक अमीर गवर्नर पंजाब का रहा, गवर्नर रायथ में औरत अगम न रख सकी, और जब यह अलल ने तरलने आए, पिर यह औरत के बगएर लेटरीन में भी न गए, मैं किसी और तरफ चलीगी कि हदरत लहौरी रहमतुल्ला अलई ने, ऐसे वक्त में भी, वो बाद्शाओं के सामने, वो गवर्नर के सामने, वो ताल बिल्म और फकीरों के सामने, यक्षावली से बदला नहीं करते थे, सुनाचे वो इस शर्ते पूई हुई है, हदरत ने जाके साथ की थी, सतरा साल गुदर गए, हमें आज तक इतर खरीदने के जरूरत नहीं पड़ी, और कबर की मिट्टी से भी खुश्बू आई, लोगों ने का किसी मुरीद ने सेंट फैक दिया होगा, लबाटरी वालों को मिट्टी दी गई, उन्होंने रिसर्ट की, तहदीश की तफदीश की, और रिपोर्ट ये दी, ये वो खुश्बू है जिसका दुनिया में वजूद ही ने, इसलिए मैंने ये आयतें आपके सामने रखी, कि कितना रब्बना रब्बना आदमी करता है, बगर उस वक्त के रब्बना से कुछ नहीं बनेगा, अब की या रब्बी य रब्बी से बहुत कुछ बन सकता है, वक्त है मांग ले, वक्त है कमाई कर ले, वक्त है इन रातों में कुछ कमाई कर ले, वक्त है इन दिनों में कुछ कमाई कर ले, वक्त है दौनत कमा ले, कबर बना ले, हशर बना ले, कियामत के दिन का साया तयार कर ले, कबर के लिए ब अगर इस तारी जिन्दगी को यूँ पर बात कर दिया जिसाब हम तो यूँ कह डालेंगे कि मेरी बद नसीबी ने मुझे मार दिया था और ये गुमराई हो दो गई जी तो इससे काम नहीं चलता पर वर्दिगार आलम मुझे और आपको कुरान करीम समझने की समझाने की तो जब तक हम कुरान करीम के नजदीक नहीं आएंगे याद रखो कोई कौम काम याद नहीं हो और अपनी ऑलाद को समझाओ दो चार आयतों का लिखे पड़े हजरात तरजमा बेश लिया करो कम से कम पता तो चल जाए कि खुदा के कलाम में है क्या हुकम क्या है खुदा हमें क पता चलेगा उसकी रहीमी का ही पता चलेगा उसकी करीमी का पता चलेगा जन्नत और दोज़त के वाकियात और उनके मजयन होने का और दोज़त के अंदर शदीद तरीन आज़ाब होने का पता चलेगा खुदा की खिसम चाहब एकराम के वाक्यात अगर आपके सामने लाओं तो आप हैरान होंगे कि इनसान होकर पेट भी था, दीरी भी थी, बच्चे भी थे, भूग लगती थी, प्यास लगती थी, गर्मी सर्दी भी लगती थी जातुर्रिका एक जंग का नाम है, जातुर्रिका, जातुर्रिका एक जंग का नाम रखा गया, इसका उर्दु तर्जमा है, तीछड़ों वाला जंग, ठीगड़ियों वाला जंग, तल्यों वाला जंग, इतनी गुरुबत थी मुहम्मद अल्लाले सल्म के गुलामों के पास ना जूती है ना सप्ड़ा है या खुदा की गसम पक्तर पे पौर रखते थे सहाबा कहते हैं ये मालूम होता था कि हमने आप के अंगारे पे पेर रखते है अपने पेरों को चीथ ले और कपड़े ले पेट के सहाबा कराम के ले किशी जंग में सहाबा कराम ने अपने पेट पे पस्थर बांग बांग कर गुजारे किये अधर जाबिर बिन अबजुल्ला रखते हैं कि एक जंग में कम से कम कम से कम पंचराँ दिन तक रोटी की शकन नहीं देखनी नहीं कमाई तो इन लोगों ने की ए मैं और आप क्या कमाई करके ले जाएंगे यसी को तो करता कि करता कि तन में राशा पढ़गा पीरी से गरदन जुख गई तन में राशा पड़ गया पीर इस गर्दन जुक गई अब तो जुक है शरकत खुदा के सामने है बुड़ेपा आ गया जो जाके ना आए वो है जवानी और जो आके ना जाए वो है बुड़ेपा जवानी चली गई मुड़के नहीं आएगी बुड़ेपा आदे अब तू जाएगा बुड़ेपा नहीं जाता बुड़ेपा नहीं जाएगा तू जाएगा कबर आएगी और कुछ नहीं आएगा ना बस्तन आएगा ना जवानी आएगी ना शबाब आएगा ना वो हुस्र जमाल आएगा ना वो ख्यालात आएंगे अब तो कबर आएगी कबर और ये वोही कबर है अगर तुम्हें यकीन नी आता कबर पर अपनी और मेरी तो ये लाखों चारों तरफ मुल्तान के चारों तरफ लाखों तुमसे बड़े बड़े अमीर, बड़े बड़े नवाब, बड़े बड़े रईीज, बड़े जागीरदार, बड़े बड़े मन सब के मालिक पड़े है बड़ी बड़ी हसीना, बड़ी बड़ी खुबसूरत बेगमात पड़ी है जाओ अलाद लगाओ पूछ के देखो तो तो तुम्हारा क्या हाल है इसलिए मैंने अरुज किया कि ये वक्त कमाई किये जुमे के दिन दुरूश शरीफ का इहतमाम करो सुल्तान नूरुदीन संगी रह्मतुल्ला आलई ने एक दुमेराद को साथ सो मरतबा दुरूश शरीफ पढ़ा हजार मरतबा पढ़े बगार फोया निकरता था तो मुहम्म्द करीम सिल्ला सलम के खाम में जारत हुई तो मैं नूरुदीन आज तीन सो मरतबा दुरूश शरीफ काम के पहुँचा तब तुझे भी हुजूर की जारत हुई साथ में तो मुलना ही नहीं शौकी नहीं जौकी नहीं इरादा ही नहीं प्रोग्राम ही नहीं शकल यह है आज हमारे बनर बगड़ने की कि हमारे दिलों में वो यकीन की दौलत जो होनी चाहिए वो नहीं अगर यकीन आजाए मौत पर और यकीन आजाए कबर पर यानि मते हुए देख तो हजारों को कंदों पे उठाए तर पहुचा जिया अपनी मौत का आज भी यकीन नहीं बाप को पहुचाया अमा को पहुचाया था तुसर को पहुचा दिया हजारों रिस्तधारों को पहुचा दिया और फिर भी अपने उपर यकीन नहीं इसलिए मैं कहता हूँ कि नमाजों की ताबंदी करो जो मर्द और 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 पर पढ़ना जानते हैं याद रखो जिसने पढ़ा है और पढ़कर फिलावत नहीं करता लगा मुक्त के दिन अंबा करके उठाया गाएगा और पुरान करीम उसके लिए दिकायत करेगा और एक अधिस में आता है कि जो पुरान करीम पढ़ना जानते हैं और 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 वो पढ़ते नहीं तो पिछली रात पुरान करीम उनके लिए बद्दा करता है या लगा इनों ने मुझे कैद किया तू इसको जहन्नम का कैदी बन मुझे और आपको अफिक अता फोरुद चांए और सारी दुनिया के मसल्मानों को अमल के श्रुद अता फारुद आता फर्माई चारुबार में बरकत अता फर्मा या लाह हम सब की जान, माल, रिजद, आबरू, ईमान को अपनी हिपादद में जगे अता फर्मा अपनी प्ला में जग अता फर्मा इलहुलालमीन जितने मर्द और जोली पहलाए बैठे हैं मैं नहीं जानता इनकी क्या क्या अर्जुए और्तमना है या आल्ला तुरे खजाने में कोई कमी नी तु सब के जोली आ बर दे इलहुलालमीन ये हमारे साथी है कोई कास्म पर उसे बच्चा दोड़ दिया है लाताओ उसको खैरीत के साथ गर वापिस पहुछा दे कई साथी है दुआों पे लिए कहा है कोई बस का कारोबार करता है कोई दुकान का काम करता है या आल्ला सब के कारोबार बरकत अता फर्मा इलहुलालमीन क्माम Bisalmanני की मुश्किलो का आसान thickness वर्मा हमें और हमारे वालाद को सच्चा मुसल्मान सक говорит-दिंदार बना आ हमाल उताल अखलाग की त्व ahead हो फर्मा आ हमारा बच्चा अबदिरर्मान अल्हाग इसको भी उलाद अताफर्माए कि अम्शिरा को भी तकलीव अल्ला उसे से थिकाम लाता फर्माए इलाहुला आलमीन बहुत साथे दौाओं के लिए कहते हैं सबी के लिए दौा कर दो या ला ला तमाम लोगों की जरूरियात को पूरा फर्मा तमाम की मुश्किलों को आसान फर्मा जो मस्जिद की मदर्से की खिदमत करते हैं या ला उनके मालो जान बरकत अता फर्मा इलाहुला आलमीन जो मस्जिद को चमकाते हैं तो उने चमका दे जो इसकी रौनक को दोबाला करते हैं तो उनके घरों में रौनक अता फर्मा इलाहुलालमीन हम सब को कबर के हशर के अजाब से बचा मौत की तलखी से बचा इलाहुलालमीन अपने फजल करम से हम सब की मगफरत फर्मा दे या अल्ला हम सब के माबाब की बख्षिश फर्मा सारे साथियों और खिद्मत गुजारों की मगफरत फर्मा तमामरिष्टेदारों की मक्षरत फर्मा, तमाममिसलमानों की मक्षरत फर्मा, ईलाहि की सारे अमत की मक्षरत फर्मा, सारे मखलूक के करwards खर्मा देएँ, इलहुलालमिन तमाम दुनिया के amusement की मुसलमानों की जान, माल, ताबुर्ण, आमान की अपास्चे वर्मा attracting के आखानवाली मौत अता फर्मा, या अल्ला हाखरी वक्त आये, ते लाहुलालमीन तेरा दद्दीदार नसीब हो।। इल्हुलालमीन कल्मा पढ़ते हुए जिस दुनिया से रुखत हो जाएं। हर हाद्थे से हम सब की हिफाज़द फर्मा, हर फित्ने से हम सब को बचा, हर शर सोनिक एंटरप्राइजस से आप हर तरह का आउडियो वीडियो कैसेट हासिल कर सकते हैं जैसे कवाली, नात, मुकम्मल कुरान पाक मेह तर्जमा, घजल, उलमा दीन की तकरीर और दीगर मालुमाती इसलामिक आउडियो वीडियो कैसेट्स हमारा पता है सोनिक एंटरप्राइजस 112 मीना बाजार जामा मसित दिल्ली छै सोनिक एंटरप्राइजस दरगा हरे भरे शाहीगेट जामा मसित दिल्ली छै और सोनिक एंटरप्राइजस 4176 उर्दु बाजार दिल्ली छै phone number 232 85 116 232 68 463 or 9818 32 4038 5 झाल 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 झाल